इंदिया पोस्स नियूज में आपका स्वागत है और आज हम बात करेंगे बागेश्व धाम के शास्त्री पंडित धिरेण शास्त्री के बारे में आखिरकार उनको लेकर इतना बवाल के उबचा हुआ है क्या ये लड़ाई सनातन धर्म को बचाने की है या पिर कुछ और बा आखिरकार इतना बवाल क्यों मचा हुआ है आईए देखते हैं इस स्रेपोट। दर्वार में पूरी बागेश्वर बाला जी की सेना आजाए बागेश्वर धाम के पंडित धीरेंदु प्रिश्ण शास्त्री से जुड़ा मामलाब विवादों में है जादु टोना और अंद्विश्वास के आरोपों से शुरू हुआ मामलाध धर्वान्तुर तक पहुँच गया है देश में सनातन धर्म बनाम इसलाम एसाई पर चर्चा तेज हो गई है मैं बागेश्वर धाम बाबा के समर्थन में संत्र समाज और हिंदू संग्टन से जुड़े लोग खुल कर सामने आ रहे हैं करें दो तरीके से अपमान है कि या गया एक वेक्ति विशेश्कित भाब करें सनातन धर्म को मानने वाले जो लोग भी हूं वो चूप इने बैख यह बाला जी को लेकर के जो बोला गया है हम हर्गिस इससे बरदास नहीं कर सकते हैं आज हम लोग हनुमान चलिशा का पार्ट पढ़कर सनातन धर्म कर जो लोग मानते हैं उनको यह मैसे दिना चाहते हैं कि जो बजरन बोली से टकड़ाएगा वो चूर चूर हो जाएगा एक बार इनका गद्दा उड़ गया उनका कूल खंदान का नास हो जाएगा आज आप लोग क्या कर रहे हैं हम लोग हनुमान चलिशा का पार्ट पर रहे हैं उनको दिखाना चाह रहे हैं और दिखा रहे हैं कि सनातन धर्म इतना कमजोड नहीं है कि आप उसको ऐसा ही कोई सब्द का परियोग करके असब्द और चले जाएगे बीजेपी नेता कैलाश विजेवर्गी और कपिल मिश्रा समेत कई भाजपा नेता भी बाबा बागेश्वर के समर्थन में आवाज बुलंद कर रहे हैं लोग इस प्रकार का महौल बना रहे हैं वही लोग ऐसे आरोप प्रत्यालोप लगा रहे हैं मेरे को लगता है अगर आपको अंधुश्वास के ऊपर चर्चा करनी है तो पहले उन नकली फादर के बारे में चर्चा करो जो पंजाब के गावों में और आंध्रप्रदेश के गावों में और महराश्ट्रा के ट्रैबल इलाकों में हलेलुया बोला कैंसर ठीक हो गया हलेलुया बोला है जीसस बोला एट्स ठीक हो गया ऐसा प्रचार करते हुए घूम रहे हैं बड़े-बड़े कैम्प लगा रहे हैं उनको तो मैंने नहीं देखा किसी मीडिया चैनल म उनके खिलाफ चर्चा होते हुए, कई ऐसे मुला मुलाना है जो पानी की पिछकारी से कह रहे हैं, इलाज कर दूँगा मैं, भूत बगा दूँगा मैं, उनके खिलाफ कोई समवाद नहीं हो रहा है। की रक्षा के लिए कदम क्या उठाए, कि उन पर अन्य धर्मों के लोगों की ओसे प्रहार होना शुरू हो गया है। की रहा है। की रहा है, यहां में रखेंगे तपी रहा है। की रहा है। इसराई मिशनरी का काम को जिस परकार से आगे बढ़ा रहा है, जिस परकार से उसने पूचे गुरुदेव के उपर एक हमला किया, एक जूटा हमला किया है। उसका मूद और जवाब खुले मन से गुरुदेव ने दिया और गुरुदेव ने ये दिखा दिया, कि किस परकार से पालाजी की शक्ती, किस धर्ती पे आज भी कारे कर रही है। पूरा मामला बिवादों में घिरा है, अब देखना यह है कि इस पर विराम कब लगता है, जहाँ एक और देश भर के साधू संत पंडित धिरेन कृण शास्त्री के बचाओं में आ गये हैं, तो वहीं दूसी और आरोप लगाने वालों की भी कमी नहीं है। पिरो रपोर्ट, इंदिया पोस्ट्निवस